Hello student, my YouTube channel nursing education academy में आपका स्वागत है। तो पिछले क्लास में हम लोग enema पढ़े थे, enema का डेफिनेशन, Purpose ऑफ enema और क्लासिफिकेशंस ऑफ enema. आज हम पढ़ेंगे enema से रिलेटेड क्लासिफिकेशंस ऑफ enema के बारे में। तो हम लोग पिछले क्लास में पढ़ चुके थे कि enema को दो भागों में क्लासीफाइड किया गया था। सबसे पहले था evacuant enema और दूसरा था रिटेन enema. तो आज हम लोग evacuant enema के बारे में पढ़ेंगे। और evacuant enema को भी तीन भागों में क्लासीफाइड किया गया है, simple evacuant enema, medicated enema और कोल्ड enema. ठीक है, तो evacuant enema के बारे में देखते हैं। It is use to clean the colon. ठीक है, इसका यूज कब होता है, तो कॉलन को क्लीन करने के लिए। ठीक है, नेक्स्ट इसमें पढ़ते हैं simple evacuant enema. Simple evacuant enema के बारे में हम लोग पढ़ते हैं पूरा डिटेल से। To stimulate defecation and to treat constipation, यानी कॉन्स्टिपेशन को उपचार के लिए सिंपल evacuant enema का यूज होता है। और अगर मल त्याग करने में अगर कोई प्रॉब्लम हो रही हो या कोई परेशानी हो रही है तो उसके लिए हम लोग सिंपल evacuant enema देते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है to relieve the gaseous distension by stimulating the peristalsis, यानी अगर किसी पेशेंट को ज़्यादा गैसेस हो रहा है, गैसेस डिस्टेंशन हो रहा है, तो उसको रिलीव के लिए, आराम के लिए हम लोग सिंपल evacuant enema देते हैं। नेक्स्ट है to relieve the retention of urine by reflex stimulation of the bladder, यानी अगर किसी पेशेंट को या किसी मरीज को यूरिन करने में प्रॉब्लम हो रही है या यूरिन रुक रुक के हो रही है या यूरिन में रिटेंशन हो रही है, तो उसके लिए हम लोग सिंपल evacuant enema देते हैं। तो इसका सोल्यूशन देख लेते हैं कि इसका घोल कैसे बनता है। तो soap and water, soap jelly 50 ml to 1 litre of water, यानी सॉप जेली हम लोग 50 ml लेंगे और 1 लीटर पानी के साथ। और next normal saline sodium chloride 1 teaspoon of half litre of water, यानी सोडियम क्लोराइड के साथ 1 टीस्पून के साथ हम लोग हाफ फुल पानी लेंगे, हाफ लीटर पानी लेंगे। तो सिंपल evacuant enema में सॉल्यूशन कितना यूज हुआ था, क्या क्या, तो उसके बारे में ही पढ़ रहे थे। तो अमाउंट ऑफ सॉल्यूशन देखते हैं कि कितना अमाउंट होना चाहिए अडल्ट, चिल्ड्रेंस और इन्फेंट के लिए। तो अडल्ट के लिए 500 टू 1000 ml, children's के लिए 250 टू 500 ml और इन्फेंट के लिए 250 ml और उससे कम यानी लेस। टेम्परेचर कितना होगा सॉल्यूशन का enema देने के लिए, अडल्ट के लिए 105 टू 110 डिग्री फारेनहाइट और चिल्ड्रेंस के लिए 100 डिग्री फारेनहाइट। अब हम लोग नेक्स्ट पढ़ेंगे मेडिकेटेड evacuant enema, यानी दूसरा है, तो उसमें हम लोग ऑयल enema पढ़ते हैं। ऑयल enema क्या है? These are given to soften faecal matter in case of severe constipation, यानी किसी भी पेशेंट को ज़्यादा अगर कॉन्स्टिपेशन हो रहा है या बहुत दिनों से फीकल मैटर जो है वो हार्ड हो गई है, तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, ऑयल enema देते हैं ताकि जो फीकल मैटर है वो सॉफ्ट हो जाए।
ठीक है। नेक्स्ट है before the first bowel movement after operation on the rectum और perineum to avoid straining and injury to the suture and wound. ठीक है, तो इसको हम लोग जो ऑयल enema देते हैं इसमें इसलिए कि ताकि जो वहाँ पे रेक्टम और पेरिनियम है तो वहाँ के जो सूचर लगा हुआ है या इंजरी हुआ है या वुंड है उस पर कोई प्रेशर ना पड़े या कोई प्रॉब्लम ना हो। ठीक है। नेक्स्ट है it should be retained for half an hour to 1 hour to soften the faeces. यानी ऑयल enema यूज होता है इसमें कि जो फीकल मैटर है तो उसको क्या करता है कि 1 आवर या हाफ आवर में उसको सॉफ्ट बना देता है। It should then be followed by a soap and water enema to open the bowels. यानी जो बॉयल का जो होल है उसको ओपन करने के लिए हम लोग ऑयल enema देते हैं। तो ऑयल enema का सॉल्यूशन देखते हैं। ऑलिव ऑयल, स्वीट ऑयल और castor oil and olive oil 1:2। इसका अमाउंट कितना होगा? 150 to 175 ml और टेम्परेचर 100 डिग्री फारेनहाइट होगा। इसका सोल्यूशन पढ़ लेते हैं ऑयल enema का। तो सोल्यूशन क्या होगा? Olive oil, sweet oil, castor oil और ऑलिव ऑयल 1:2 और अमाउंट होगा 150 to 175 ml। इसका टेम्परेचर होगा 100 डिग्री फारेनहाइट। नेक्स्ट पढ़ेंगे पुर्गेटिव enema. पुर्गेटिव enema क्या है? These are given to cause the bowel to contract actively and to evacuate to it is content. और पुर्गेटिव enema हम लोग जो मान के चलिए कि जो कंटेंट है वो रिमूव नहीं हो रहा है, उसके लिए हम लोग रिमूव करने के लिए पुर्गेटिव enema देते हैं। नेक्स्ट है it is act by their irritating effect on the mucus lining, stimulate peristalsis and causes the evacuation of bowel. यानी जो म्यूकस लाइनिंग में जो इरिटेशन हो रही है या इन्फ्लामेशन हो रही है, इन्फेक्शन हो रही है, उसके लिए हम लोग क्या देते हैं? पुर्गेटिव enema देते हैं। इसका सोल्यूशन क्या है? Pure glycerine 50 to 30 ml, glycerine and water 1:2, glycerine and castor 1:1 हम लोग यूज करेंगे। पुर्गेटिव enema का अमाउंट एंड टेम्परेचर देख लेते हैं। तो amount and temperature of solution is the of oil enema, यानी जितना ऑयल enema का टेम्परेचर अमाउंट रहता है उतना ही यूज किस में होता है? पुर्गेटिव enema में होता है। ठीक है। नेक्स्ट है एंथेलमेंटिक enema. एंथेलमेंटिक enema में क्या है? This is given to destroy and expel the worm from the intestine. यानी इसमें क्या होता है कि जो वर्म होते हैं इंटेस्टाइन में, या यदि इंटेस्टाइन में वर्म हो गए तो उनको डिस्ट्रॉय करने के लिए हम लोग एंथेलमेंटिक enema देते हैं। ठीक है। नेक्स्ट है the treatment is given until the worm and destroy. और enema कब तक देते हैं? जब तक कि जो वर्म है वो डिस्ट्रॉय ना हो जाए, ठीक है। इसका सोल्यूशन देखते हैं कि सोल्यूशन क्या है। हाइपरटोनिक सलाइन सॉल्यूशन यानी sodium chloride 60 ml with 600 ml of water और इसका अमाउंट होगा 250 ml। Next पढ़ेंगे कार्मिनेटिव enema. कार्मिनेटिव enema क्या होता है तो इसका देख लेते हैं इसके बारे में। These are given to relieve gaseous distension of the abdomen by causing peristalsis and expulsion of flatus and faeces. यानी किसी पेशेंट को यदि एब्डोमेन गैसेस डिस्टेंस हो रही है और ज़्यादा हो रही है तो उसको हम लोग क्या देंगे, कार्मिनेटिव enema देंगे, ठीक है। नेक्स्ट है it is given as simple evacuant enema, यानी जैसे हम लोग सिंपल evacuantenema देते थे वैसे ही हम लोग कार्मिनेटिव enema भी देंगे। इसका सोल्यूशन देख लेते हैं। 8 to 16 ml of it mix with 612,000 ml of soap solution, इसमें हम लोग यूज करेंगे। नेक्स्ट पढ़ेंगे एस्ट्रिजेंट enema. एस्ट्रिजेंट enema क्या होता है? It contracts the tissues and blood vessel, check bleeding and inflammation, lessens the amount of mucus discharge and gives temporary relief in the inflamed area. यानी क्या होता है कि अगर कहीं ब्लड वेसल्स में इशू हो या कहीं इन्फ्लामेशन हो गया हो या कोई या फिर म्यूकस डिस्चार्ज हो रहा हो तो उसके हम लोग टेम्प्रोरी रिलीफ के लिए हम लोग एस्ट्रिजेंट enema देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है the solution is allowed to run in slowly and return quickly to avoid distension, pain and irritation of the inflamed wall. यानी जो हम लोग एस्ट्रिजेंट enema अगर देते हैं तो उसको हम लोग क्या करेंगे, स्लोली देंगे और क्विकली हम लोग निकाल लेंगे, यानी जल्दी से उसको हम लोग निकाल लेंगे ताकि जहाँ पे इन्फ्लामेशन हुआ हो वहाँ पे दर्द और इरिटेशन ना हो, ठीक है। अब नेक्स्ट है इसका सोल्यूशन देखते हैं कि सोल्यूशन क्या होगा। Tannic acid 2 gram to 600 ml of water और टेम्परेचर कितना होगा तो temperature it is given as a hot as the client can stand, यानी जो क्लाइंट है या जो पेशेंट है उसको बर्दाश्त करने लायक हम लोग उसको हीट देंगे, ठीक है। तो ये था एस्ट्रिजेंट enema. नेक्स्ट पढ़ेंगे कोल्ड आइस enema, यानी जो evacuantenema का था उसको तीन भागों में क्लासिफाइड किया गया था। पहला था सिंपल evacuantenema, दूसरा था मेडिकेटेड evacuantenema और थर्ड है कोल्ड या आइस enema. तो हम लोग कोल्ड या आइस enema के बारे में पढ़ते हैं। This is a given to decrease the body temperature in hyperpyrexia and heat stroke, यानी किसी पेशेंट को हाइपरपायरेक्सिया हो गया है, हीट स्ट्रोक हो गया है तो उसके बॉडी के टेम्परेचर को कम करने के लिए हम लोग कोल्ड आइस enema देते हैं।
ठीक है, तो आज हम लोग पढ़े enema से रिलेटेड सारे टॉपिक्स जितने टाइप्स थे पढ़े, और नेक्स्ट क्लास में और टॉपिक्स इसमें से पढ़ेंगे। तो I hope आप लोग को ये टॉपिक समझ में आ गया होगा। अगर इससे रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट कीजिए, और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर कीजिए। Thank you so much.